हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल mission with aakash में। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में गोलमेज सम्मेलन से संबंधित प्रश्न उत्तर की। दोस्तों सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में, चाहे वो एसएससी की परीक्षा हो, यूपीएससी, रेलवे, लेखपाल, किसी प्रकार की परीक्षा हो, सभी में गोलमेज सम्मेलन से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। दोस्तों हम आपके लिए वीडियो में उन्हीं प्रश्नों को लेकर आए हैं जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। दोस्तों इससे बाहर से नहीं पूछा जाएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो काफ़ी पसंद आने वाली है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, किन किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था यूपी लोअर सब प्री उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसका सही आंसर है महात्मा गांधी, सरोजनी नायडू, मदन मोहन मालवीय। दोस्तों एक बार फिर से देख लीजिए, किन किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? इसका सही आंसर है महात्मा गांधी, सरोजनी नायडू, मदन मोहन मालवीय। दोस्तों मैं आपको बता दूं, परीक्षा के नज़रिए से देखा जाए तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था? इसका सही आंसर है मौलाना मोहम्मद अली। एक बार फिर से देख लीजिए, किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था? मौलाना मोहम्मद अली। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया? यह प्रश्न पूछा गया था यूपी आरओ एआरओ 2014 में। दोस्तों इसका सही आंसर है 1930। ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में बुलाया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, वीडियो के प्रश्न अच्छे लग रहे होंगे। यही सब प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? यह प्रश्न पूछा गया था यूपी आरओ एआरओ में 2016 में। इसका सही आंसर है महात्मा गांधी। ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व महात्मा गांधी ने किया था। और दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन परीक्षा के नज़रिए से काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, इससे ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं।
देखते हैं अगला क्वेश्चन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक। इस प्रकार के भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 12 नवंबर 1930 से तीस, 19 जनवरी 1931 तक। अगला क्वेश्चन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक। दोस्तों ये सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा, पूछ लिया जाता है ये सभी। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक। अगला क्वेश्चन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब से कब तक हुआ? इसका सही आंसर है 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक। दोस्तों आपको जो भी प्रश्न महत्वपूर्ण लग रहे हो आप उन प्रश्नों को नोट कर लीजिएगा वीडियो को रोक करके। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन, तीनों गोलमेज सम्मेलन में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका सही आंसर है रैमसे मैकडोनाल्ड। एक बार फिर से देख लीजिए, तीनों गोलमेज सम्मेलन में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? रैमसे मैकडोनाल्ड। अगला क्वेश्चन, कांग्रेस ने कौन सी गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? इसका सही आंसर है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। दोस्तों कांग्रेस एक पार्टी थी जिसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। अगला क्वेश्चन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कितने प्रतिनिधित्वों ने भाग लिया था? यह भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। इसका सही आंसर है 46। एक बार फिर से देख लीजिए, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? 46 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी गोलमेज सम्मेलन में विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को देशद्रोही फकीर बोला? यहाँ चर्चिल होगा दोस्तों। इसका सही आंसर है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। किसने बोला था? विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को देशद्रोही फकीर बोला था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उस भारतीय का नाम बताइए जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। ये प्रश्न अक्सर पूछ लिया जाता है परीक्षाओं में। इसका सही आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी किस जलपोत से द्वितीय गोलमेज सम्मेलन से लंदन पहुंचे? एसएस राजपुताना। दोस्तों एसएस राजपुताना एक जलपोत है जिससे महात्मा गांधी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में लंदन पहुंचे। अगला क्वेश्चन, गांधी एवं वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच समझौता कब हुआ? 5 मार्च 1931 को। ये प्रश्न भी याद कर लीजिएगा, 5 मार्च 1931 को। सो फ्रेंड्स, ये सभी थे तीनों गोलमेज सम्मेलन से संबंधित प्रश्न उत्तर। दोस्तों इन सभी प्रश्न उत्तर के बाहर से प्रश्न नहीं आने वाले हैं। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करिएगा। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्रतिदिन नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबा दीजिएगा। दोस्तों हमारी और भी वीडियो हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, आप उनको भी देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।